सो हेलो एवरीवन तो जैसे कि मैंने आज आप लोगों को बोला था कि मैं आज Airforce ग्रुप एक्स का कोई चैप्टर लेने वाला हूँ और आपको कमेंट करके बताना था कि कौन सा चैप्टर लेना था तो आप में से बहुत लोगों ने डिफ्रेंशिएशन चैप्टर के लिए बोला था तो इस वजह से आज हम लोग डिफ्रेंशिएशन चैप्टर देखने वाले हैं। वीडियो थोड़ा लंबा होने वाला है, इस वजह से अपना जो कंसंट्रेशन वो बना के रखें लास्ट तक, क्योंकि अगर आप आधा अधूरा वीडियो देखेंगे तो उसका कोई फ़ायदा नहीं है। इससे अच्छा देखें ही मत, लेकिन अगर देखें तो लास्ट तक देखें वीडियो को, ठीक है? क्योंकि इसमें मैं पूरा होलिस्टिक कवरेज आपको देने वाला हूँ डिफ्रेंशिएशन का, जो जो कि आपके Airforce और Navy एग्जाम के लिए सफिशिएंट रहेगा। साथ ही साथ यहाँ पर मैं कोई थ्योरी नहीं बताने वाला हूँ, क्योंकि थ्योरी आपको सब पढ़ाते हैं और आप भी थ्योरी ही पढ़ते हैं, लेकिन जहाँ पर आप लैक करते हैं वो क्वेश्चन है। तो क्वेश्चन के थ्रू मैं बताने वाला हूँ कि कैसे क्वेश्चन में आपको डिफ्रेंशिएशन अप्लाई करना है और क्या क्या मेथड्स होते हैं डिफ्रेंशिएशन के, ठीक है? तो मेक श्योर सब्सक्राइब कर लें चैनल को। और एक बात और कि जो जीके का वीडियो है वो आज ऐसा नहीं कि नहीं आएगी, आपको उसके बाद जीके की वीडियो भी थोड़ी देर में मिल जाएगी। तो मेक श्योर सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन को प्रेस कर लेना ताकि आप लोगों को नोटिफिकेशन वीडियो का मिल जाए। तो चलिए अभी शुरू करते हैं।
फॉलोइंग फंक्शंस, तो जो तीन क्वेश्चंस दिए इनको आपको डिफ्रेंशिएट करना है। तो देखिए अब ये जो मैंने क्वेश्चंस लिए हैं प्रोडक्ट रूल पर बेस्ड है। तो पहले प्रोडक्ट रूल समझ लेते हैं होता क्या है, और उसके बाद क्वेश्चन से सॉल्व करते हैं। तो प्रोडक्ट रूल एक्चुअली होता क्या है, जैसे कि ये दो फंक्शंस हैं, ये दो फंक्शंस हैं, अगर ये लिख लिख देता मैं थ्री इंटू टू एक्स, तो ये सिर्फ एक फंक्शन है, ठीक है, क्योंकि ये एक्स है, एक्स एक वेरिएबल है और वेरिएबल में ही फंक्शन होता है, तो ये एक फंक्शन है ना कि दो, ठीक है। लेकिन यहाँ पर अब दोनों दो में यहाँ पर आप देख सकते हो दो फंक्शन है, तो इस वजह से यहाँ पर प्रोडक्ट रूल लगेगा। प्रोडक्ट यानी कि आप सिर्फ ऐसे डिफ्रेंशिएट नहीं कर सकते कि इसको सिक्स एक्स लिख दिया माइनस ज़ीरो और उसके बाद इसको डिफ्रेंशिएट करना चालू कर दिया मल्टीप्लाई में, ऐसा नहीं होता है। अगर आपको दो फंक्शन मिलते हैं तो पहले आप इसको ऐसे ही रखते हैं, या फिर दो मेथड हैं तो इसको ऐसे रखो, इसको डिफ्रेंशिएट करो, प्लस इसको ऐसे ही रखो और इसको डिफ्रेंशिएट करो, या फिर आप पहले इसको डिफ्रेंशिएट कर सकते हो, इसको ऐसे ही रख दो, और या फिर और उसके बाद इसको डिफ्रेंशिएट करो, इसको ऐसे ही रख दो। मतलब कि एक टाइम में एक ही डिफरेंट एक ही जो फंक्शन है उसको डिफ्रेंशिएट करना पड़ता है और दूसरे वाले को एज it is रखा जाता है। जैसे कि आप पहले क्वेश्चन में देख पा रहे हो, यहाँ पर दो फंक्शन है, two x cube minus seven और nine x to the power five plus two x square minus three. तो इसमें हम two x cube minus seven को देखिए यहाँ पर आप सोल्यूशन कर रहे हैं, d y by d x निकाल रहे हैं, तो two x cube minus seven को ऐसे ही रखा और इसका डिफ्रेंशिएशन किया d d by d x of this, ठीक है। और उसके बाद क्या किया, उसके बाद इस फंक्शन को ऐसे ही रखा और जो ये वाला है two x cube minus seven उसका डी बाई डी एक्स निकालेंगे। तो देख सकते हैं आप इसका डिफ्रेंसिएशन किया। इतना तो बेसिक मैं समझता हूँ कि आता ही होगा कि x to the power five का डिफ्रेंसिएशन होता है five x to the power four, x के एक्स स्क्वायर का डिफ्रेंशिएशन होता है टू एक्स। तो ये सब बेसिक सी चीज़ें हैं और ये तो उम्मीद करता हूँ आती ही होंगी। तो इसका x to the power five का डिफ्रेंशिएशन किया और टू एक्स स्क्वायर का और जो कांस्टेंट होता है थ्री का वो ज़ीरो हो जाएगा। वही आप देख सकते हो यहाँ पर भी डिफ्रेंशिएशन हुआ है किसका, two x cube minus seven का, तो एक्स क्यूब का यहाँ पर हुआ है थ्री एक्स स्क्वायर और सेवन का ज़ीरो होगा। और सब बस अरेंज करने का मामला है। अब यहाँ पर एक क्रूशियल आपको चीज़ होती है कि यहाँ पर कोई चीज़ आपको गलत नहीं लिखनी है, कि अगर आपकी एक चीज़ गलत हो गई गलती से तो आपका पूरा आंसर उल्ट गलत हो जाएगा। तो ये कोशिश कीजिए कि जब सॉल्व करें, क्योंकि बहुत ही लंबी क्वेश्चन है, तो जब भी ऐसी चीज़ों को सॉल्व करें तो बहुत ही केयरफुली सॉल्व करें ताकि आंसर सही है आपका। तो अब इसके आगे तो बस आपका सॉल्विंग ही है, इसमें कोई ऐसा चीज़ नहीं जो मैं आपको बताऊँ, वो आप पर डिपेंड करता है कि कैसे आप चीज़ों को हैंडल करते हो। फिर दूसरा क्वेश्चन भी ऐसे ही देख लेते हैं। ये देखिए दो फंक्शन आप देख सकते हो यहाँ पर, ये दो फंक्शन, तो सॉरी तीन फंक्शंस हैं, या फिर आप इनको दो फंक्शन ही बना सकते हो। कैसे बना सकते हो, एस का एक्स का मल्टीप्लाई कर दो उसमें, या फिर आप दो ही देखिए वही चीज़ यहाँ पर किया गया है, इस एक्स को अंदर ले गए, टू एक्स की माइनस थ्री की जो ब्रैकेट है उसके अंदर ले गए, तो वो चीज़ यहाँ पर two x square minus three x हो गई है, ठीक है। और एक्स टू जो under root x minus two था वो वैसे ही का वैसे ही है। तो अब ये दो फंक्शन हो गए, पहला तो ये function two x square minus three x और दूसरा फंक्शन एक्स माइनस टू की power one one by two यानी कि under root one minus x, sorry x minus two. तो अब यहाँ पर d y by d x निकालेंगे तो क्या करेंगे, two x square minus three x को ऐसे ही रखेंगे और under root x minus two का डिफ्रेंशिएट डिफ्रेंशिएशन कर देंगे। तो जाहिर सी बात उम्मीद करता हूँ ये आपको पता होगा कि x to the power minus two के पावर वन बाई टू का डिफ्रेंशिएशन क्या होता है, वन बाई टू आगे आएगा और एन एक्स सिंपल क्या होता है ना, अगर आपको फॉर्मूला नहीं पता अभी तो x to the power n का n x to the power n minus one ये डिफ्रेंशिएशन होता है, ये फॉर्मूला होता है, इसको आप याद कर लीजिए। अगर आपको वैसे तो आपको लोगों को आता ही होगा। X to the power n का ये एन आगे आ जाएगा और इसकी एक पावर कम होके यहाँ पर एक्स के पावर में लिख जाएगी, ठीक है। तो अब यहाँ पर इसको ऐसे ही रखा और इसको डिफ्रेंशिएट किया, अब दूसरे पार्ट में प्लस करके इसको ऐसे ही रखेंगे और इसको डिफ्रेंशिएट करेंगे two x square minus three x को, और उसके आगे सिर्फ कैलकुलेशन ही है, ठीक है। और ये तीसरा क्वेश्चन आप खुद से अभी सॉल्व कीजिए ताकि आपको पता लगे कि क्या आपको ये आता है फिर नहीं, तो ज़रूर इस क्वेश्चन को अभी सॉल्व कीजिए। अब क्वेश्चंस कुछ देखते हैं जो कि क्वोशेंट रूल पर बेस्ड है। अभी हम लोगों ने प्रोडक्ट रूल पढ़ा, अब पढ़ेंगे क्वोशेंट रूल। तो इसमें होता क्या क्वोशेंट रूल में एक्चुअली, चलिए मैं बता देता हूँ इसमें होता क्या है। पहले क्वेश्चन क्वेश्चन के थ्रू समझिए। पहला क्वेश्चन क्या लिखा है, three x minus two upon five x square plus seven, ये लिखा है। तो इसमें होता क्या है, जो भी डिनोमिनेटर होता है, इसमें क्वोशेंट रूल लगाते कब है, ये लगाते तब है जब दो फंक्शन एक न्यूमरेटर में दिया हो और एक डिनोमिनेटर में, यानी कि डिवाइड में हो। अभी हम लोग प्रोडक्ट में देख रहे थे दो फंक्शन थे, इनटू में थे, अभी क्या है ना डिवाइड में है दोनों दो फंक्शंस। तो दो फंक्शन जब भी डिवाइड में तो क्वोशेंट रूल का यूज़ करेंगे और जो डिनोमिनेटर में है उसका स्क्वायर करके लिख देते हैं, ठीक है। क्या करते हैं वो समझ लीजिए, वैसे तो आपको आता होगा लेकिन जिन लोगों को नहीं आता वो लोग समझ लीजिए। जो डिनोमिनेटर है उसका स्क्वायर करके लिख देते हैं, जैसे कि आप देख सकते हो। और उसके बाद क्या करते हैं, न्यूमरेटर, देखिए डिनोमिनेटर में सिर्फ एक ही चेंज होता है, यही स्क्वायर करके लिख देते हैं डिनोमिनेटर को। और न्यूमरेटर में क्या होता है, इसको ऊपर ले जाते हैं, five x square plus seven x को ऐसे ले गए और इसको, इसका जो न्यूमरेटर में पहले से लिखा था उसका डिफ्रेंशिएशन कर दिया, ठीक है। माइनस का साइन यूज़ करेंगे, माइनस जो न्यूमरेटर में दिया था उसको ऐसे रखेंगे और जो डिनोमिनेटर से उठा के लाए हैं उसका डिफ्रेंशिएशन कर देंगे। आप क्वेश्चंस इस क्वेश्चन के थ्रू, इस आंसर सोल्यूशन के थ्रू रेफर देख सकते हो कि क्या इसमें यूज़ हुआ है। फिर से मैं बता दूं, जो डिनोमिनेटर है उसका स्क्वायर कर देंगे, सिर्फ डिनोमिनेटर में सिर्फ इतना ही चेंज होगा। न्यूमरेटर में क्या होता है, जो डिनोमिनेटर में दिया five x square plus seven उसको ऊपर ले जाएंगे, उसको ऊपर ले जाएंगे, वैसे ही रखेंगे और उसके मल्टीप्लाई में इसका डिफ्रेंशिएशन कर देंगे। देख सकते हो डी बाई डी एक्स। उसके बाद माइनस साइन लगाएंगे और जो न्यूमरेटर में पहले से दिया था उसको ऐसे लिखेंगे और ये जो डिनोमिनेटर में दिया है इसको डिफ्रेंशिएट कर देंगे। उसके बाद सिर्फ कैलकुलेशन का खेल है, जैसे कि आप देख सकते हो। इसी तरह दूसरा क्वेश्चन भी समझने की कोशिश करते हैं। देखिए यहाँ पर एक फंक्शन ऊपर दिया और एक फंक्शन नीचे दिया है। इसको आप क्या करिए, मल्टीप्लाई कर लीजिए पहले आपस में, नहीं तो तीन फंक्शन वो हो जाएंगे। तो पहले मल्टीप्लाई करके इसको एक ही फंक्शन बना लीजिए डिनोमिनेटर में। तो देखिए यहाँ पर मल्टीप्लाई करेंगे x plus five into two x plus one को, तो two x square plus eleven x आएगा प्लस एट। तो उसके बाद जैसे कि मैंने बताया जो डिनोमिनेटर में सिर्फ एक ही चेंज होता है, इसका स्क्वायर हो जाता है डिनोमिनेटर का, जैसे आप देख सकते हो, है ना। और उसके बाद जो डिनोमिनेटर में लिखा है उसको ऊपर ले जाइए, ऊपर ले गए, मल्टीप्लाई करो, मल्टीप्लाई में जो ऊपर लिखा हुआ उसको डिफ्रेंशिएट कर दो। तो थ्री एक्स प्लस टू का डिफ्रेंशिएशन होता है थ्री, सिर्फ थ्री होगा ना, इसका थ्री एक्स प्लस टू का थ्री होगा, तो ये थ्री यहाँ पर लिख दिया जैसे कि आप देख सकते हो ब्रैकेट में, ठीक है। उसके बाद माइनस साइन लगाइए, माइनस साइन लगा दिया। माइनस साइन लगाने के बाद जो न्यूमरेटर, न्यूमरेटर में पहले से दिया था उसको अब यहाँ पर ऑर्डर सेम रखना बहुत ज़रूरी है। जैसे कि मैंने बताया कि पहले डिनोमिनेटर को ऐसे रखेंगे, फिर न्यूमरेटर का करेंगे, फिर माइनस न्यूमरेटर को ऐसे रखेंगे, डिनोमिनेटर करेंगे। ये ऑर्डर बहुत ज़रूरी है क्योंकि बीच में माइनस साइन लगाया, अगर प्लस का लगा होता तो कोई दिक्कत नहीं, किसी को भी आप पहले डिफ्रेंशिएट कर दो, लेकिन यहाँ पर ऑर्डर रखना, ऐसा रखना बहुत ज़रूरी है। प्रोडक्ट रूल में आप कैसे भी कर सकते हो क्योंकि यहाँ पर प्लस साइन था, लेकिन यहाँ पर ऑर्डर ऐसे ही रखना बहुत ज़रूरी है। क्या रखना है आपको, डिनोमिनेटर को लाना है वैसे रखना है, न्यूमरेटर का डिफ्रेंशिएशन करना है, माइनस का साइन लगाना, न्यूमरेटर को ऐसे रखना है और उसके बाद डिनोमिनेटर को डिफ्रेंशिएट कर देना है। और आप देख सकते हो सिर्फ उसके बाद कैलकुलेशन का ही खेल है। और उसके बाद ये तीसरा क्वेश्चन आप लोगों के लिए, आप लोग सॉल्व कीजिए अभी। तो चलिए अब एक नए तरह के क्वेश्चंस देखते हैं। देखिए सभी टाइप में आप कोशिश करूँगा कि यहाँ पर कवर कर दूँ मैं इस वीडियो में। तो देखिए नया टाइप पढ़ते हैं, differentiate x cube upon one minus x cube with respect to x cube, यानी कि किसी के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करना पड़ता है। अब देखिए एक्स के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करने को बोलते हैं तो जैसे कि मैंने अभी आपको क्वेश्चन रूल बताया तो वो आप लगा के यहाँ पर डिफ्रेंशिएट कर सकते हो, लेकिन ये एक्स क्यूब है यहाँ पर, एक्स क्यूब के लिए आपको कुछ अगर एक्स के रिस्पेक्ट में, टी के रिस्पेक्ट में जिसमें फंक्शन खुद हो उसमें आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। लेकिन जब भी ऐसा हो कि एक्स क्यूब के रिस्पेक्ट में या फिर कोई बहुत ही डिफ़िकल्ट फंक्शन हो, उस केस में क्या करना है आपको, जो पहला फंक्शन है उसको y मानिए, दूसरा फंक्शन उसको z के इक्वल मान लीजिए, फिर किसी के भी इक्वल मान लीजिए, वो आपकी मर्ज़ी है। उसके बाद d y by d z हमको निकालना है। अब इस क्वेश्चन के साथ देखिए, ध्यान से देखिएगा, इसको मैंने y माना, इसको मैंने z माना। अब मेरे को d y by d z चाहिए सिर्फ, मेरे को बस अगर d y by d z निकल आएगा वही मेरा उत्तर होगा, सिंपल। अगर अब मैं मानता इसको t और इसको मानता p, तो मेरे को क्या चाहिए था, मेरे को चाहिए था d t upon d p, simple. कुछ भी मान लो आप, यानी कि पहले इसको डिफ्रेंशिएट करके किसके रिस्पेक्ट में, देखिए पहले इसको आप डिफ्रेंशिएट करना पड़ेगा x के रिस्पेक्ट में, x cube upon one minus x x cube को तो डिफ्रेंशिएट करते हैं, x cube upon one minus x cube को दिक्कत नहीं होगी अब, क्योंकि मैंने क्वेश्चन रूल आपको बता दिया है। तो क्या होता है, वन माइनस एक्स क्यूब का स्क्वायर करेंगे, डिनोमिनेटर में सिर्फ इतना चेंज, उसके बाद ऊपर आ जाओ न्यूमरेटर में, न्यूमरेटर में क्या करेंगे, न्यूमरेटर में डिनोमिनेटर को लाएंगे ऊपर और वैसे ही रखेंगे, और जो न्यूमरेटर है उसका डिफ्रेंशिएट डिफ्रेंशिएट कर देंगे, बीच में माइनस साइन लगाएंगे, फिर न्यूमरेटर को वैसे ही रखेंगे और डिनोमिनेटर को डिफ्रेंशिएट कर देंगे, ठीक है। तो इसका d y by d x निकल के ये आ गया। उसके बाद जो ये है इसको एक्स के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट कर दीजिए, ठीक है, जो हमने जेड माना है उसको, तो तो देखिए आप d z upon d x, यानी कि जो जेड इसको माना था उसको एक्स के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट कर दीजिए, थ्री एक्स स्क्वायर आ गया। अब देखिएगा ध्यान से, अब हमें d y by d z चाहिए, तो d y by d x divide by d z by d x हमको d y by d z दे देगा। कैसे दे देगा मैं बताता हूँ। देखिए इसको ऊपर लिखिए d y by d x, इसको नीचे लिखेंगे d z by d x, तो जब ये ऊपर आएगा तो पलट जाएगा, तो d x upon d z हो जाएगा, तो डी एक्स डी एक्स कट जाएगा, आएगा d y by d z, ठीक है। तो d y by d z यहाँ से निकल के आ जाएगा आपका, जब आप डिवाइड करना पड़ेगा इसको डिवाइड बाई इसको, तो देख सकते हैं आप three x square three x square cut जाएगा, जो बचेगा यहाँ पर वो बचेगा वन माइनस एक्स क्यूब का होल स्क्वायर, ठीक है। तो यही आपका आंसर हो जाएगा। उम्मीद करता हूँ क्वेश्चन आप समझ गए होंगे। इसी की तरह बिल्कुल ये दूसरा क्वेश्चन भी जिसको हम लोग देखते हैं अभी, तो इसमें tan square two x plus one को log two mod two x plus one के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करना है। तो इसको कुछ मान लीजिए और इसको कुछ मान लीजिए, दोनों को डिफ्रेंशिएट करके एक्स के रिस्पेक्ट में डिवाइड कर दीजिए, सिर्फ आपका वही आंसर हो जाएगा। जैसे कि यहाँ पर मैंने इसको वाई माना और इसको जेड फिर से वही मान लिया, तो एक बार इसको एक्स के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करिए तो tan square two x plus one का डिफ्रेंशिएशन होगा two tan two x plus one dot, फिर टेन का करेंगे, ये प्रोडक्ट रूल है, ये प्रोडक्ट रूल है कि जैसे कि अभी हमने पहले इसको इसको डिफ्रेंशिएट कर लिया, ये आया, फिर उसके बाद जो बचा उसको डिफ्रेंशिएट करेंगे sec square two x plus one, और उसके बाद यहाँ पर भी अभी एक फंक्शन बचा है तो उसको भी डिफ्रेंशिएट कर देंगे, और जो आपका आएगा d y by d x वो निकल के ये आएगा। उसके बाद इसको डिफ्रेंशिएट कर दीजिए एक्स के रिस्पेक्ट में, यानी कि log mod two x plus one को एक्स के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करेंगे तो अभी तो इसको पहले डिफ्रेंशिएट करते हैं तो log mod two x plus one का डिफ्रेंशिएशन होगा one upon two x plus one और उसके बाद टू एक्स प्लस वन का डिफ्रेंशिएट करके ऊपर लिखेंगे तो टू एक्स प्लस वन का डिफ्रेंशिएशन होगा था टू तो आ जाएगा two upon two x plus one log mod two x plus one का डिफ्रेंशिएशन। उसके बाद इसको जो भी इस इससे किसको डिवाइड करेंगे, जो इसका डिफ्रेंशिएशन अभी मैंने आपको बताया दोनों को डिफ्रेंशिएशन को डिवाइड कर दीजिए, इसको ऊपर रखिए और इसको नीचे रखिए, तो इसका डिफ्रेंशिएशन आया आ, ये आया, ठीक है, और इसका differentiation log two mod two x plus one का ये आया, दोनों को डिवाइड कर दीजिए क्योंकि हमें डिवाइड बाई डी जेड चाहिए। उसके बाद जैसे कि आप डिवाइड करोगे तो ये आपका आंसर निकल के आ जाएगा। तो चलिए अब आगे बढ़ने से पहले देख लेते हैं कुछ फार्मूले। ये है ट्रिग्नोमेट्री फार्मूले आपके, ठीक है। तो पहला देखिए साइन एक्स का, उम्मीद करते हैं आप लोगों को आते होंगे, नहीं आते तो एक बार अगर आते भी होंगे तो रिवाइज हो जाएंगे, नहीं आते तो देख लीजिए, याद कर लीजिए, क्योंकि इनके बिना तो डिफ्रेंशिएशन में आप आगे बढ़ ही नहीं सकते हो। तो साइन एक्स का डिफ्रेंशिएशन होता है कॉस एक्स, कॉस एक्स का होता है minus sine x, tan x का होता है sec square x, sec x का होता है sec x tan x, cot x का होता है minus cosec square x, cosec x का होता है minus cosec x cot x. उसके बाद इन्वर्स के हैं, लेकिन जैसे कि अगर आप लोग को याद नहीं भी हो रहे हैं, कन्फ्यूजन है कि कहाँ पर माइनस लगेगा और कहाँ पर नहीं लगेगा, तो देख देख लीजिए आप जो भी ट्रिग्नोमेट्रिक जैसे कि साइन एक्स है तो ये किससे चालू हो रहा है, एस से चालू हो रहा है ना, तो यहाँ पर प्लस है। जो जो भी सी से चालू हो रहे हैं उनमें ही माइनस लगेगा। यहाँ पर माइनस लगा है, सी से चालू हो रहा है कॉस एक्स, यहाँ पर माइनस लगा है, यहाँ पर सी से चालू हो रहा है कॉट एक्स, यहाँ पर minus cosec x cot x है, क्यों? क्योंकि यहाँ पर सी से चालू हो रहा है। जहाँ जहाँ भी सी से चालू हो रहा है वहीं पर सिर्फ आपके माइनस लगेंगे, अन्यथा प्लस लगेंगे। ये डिफ्रेंसिएशन के लिए ही वैलिड है, इंटीग्रेशन में चीज़ें पलट जाती हैं। जैसे कि इंटीग्रेशन में आपका साइन एक्स का इंटीग्रेशन होता है माइनस कॉस एक्स, ठीक है, तो वहाँ पर ये चीज़ें लागू नहीं होती, सिर्फ डिफ्रेंसिएशन के लिए है, जहाँ जिस जो सी से बिगिन होता है वहाँ पर ही माइनस आपका लगेगा, ठीक है। और ये चीज़ें तो आपको याद ही करनी पड़ेंगी और याद भी होंगी क्योंकि आप लोगों ने पढ़ के रखा होगा पहले से। और उसके बाद देख लेते हैं इनवर्स के जो ट्रिग्नोमेट्रिक फॉर्मूले हैं, सेवेंथ नंबर देखिए, साइन इनवर्स एक्स का होता है one upon under root one minus x square. देखिए इंटीग्रेशन और डिफ्रेंसिएशन बिल्कुल उलट है एक दूसरे के, जैसे कि साइन इनवर्स एक्स का डिफ्रेंसिएशन होता है one upon under root one minus x square, उसी प्रकार one upon under root one minus x square का इंटीग्रेशन होता है साइन इनवर्स एक्स, ठीक है, उलट होते हैं। तो ये चीज़, ये जो मैंने अभी लाइन बोली ना कि डिफ्रेंसिएशन इंटीग्रेशन का उलट होता है, ये बहुत काम आती है। कैसे काम आती है? आपको क्वेश्चन दिया जाएगा, चार ऑप्शन दिए जाएंगे। अगर आप क्वेश्चन को बोला है कि इंटीग्रेट करो, इंटीग्रेट करने के बाद क्या आया वो, तो वो आपके चार ऑप्शन लिखे होंगे। तो अगर मान लीजिए आप इंटीग्रेशन नहीं भी आता है तो जो ऑप्शन है उन्हीं को डिफ्रेंशिएट करके देख लीजिए। अगर ऑप्शन डिफ्रेंशिएट करोगे जो सही आंसर होगा वो वही आ जाएगा, जो इंटीग्रेशन करने के लिए बोला है वही आ जाएगा। तो इंटीग्रेशन डिफ्रेंशिएशन उलट होते हैं, तो ये चीज़ बहुत काम आती है आपके जो ऑब्जेक्टिव पेपर होते हैं सॉल्व करने में।
तो कॉस इनवर्स एक्स का होता है minus under root one minus x square, यानी कि साइन इनवर्स एक्स और कॉस इनवर्स एक्स में फ़र्क कितना है, चीज़ वही है, बस माइनस लग गया कॉस इनवर्स एक्स में। Tan oh sorry tan tan inverse x का देखिए आप है one upon one plus x square, cot inverse x का है minus one upon one plus x square. देखिए चीज़ वही है, बस डिफरेंस क्या है, माइनस लग गया। सेक इनवर्स एक्स का होता है one upon x under root one minus x under root x square minus one, और कॉस एक्स इनवर्स एक्स में भी चीज़ वही है, बस माइनस साइन लग गया। तो यहाँ पर भी माइनस साइन वहीं वहीं लगा है जो सी से चालू हो रहा है। कॉस एक्स सी से चालू हो, कॉस इनवर्स एक्स सी से चालू हो रहा है तो माइनस लगा, कॉट इनवर्स एक्स सी से चालू हो रहा है तो माइनस लगा, और cos x inverse x minus c से चालू हो रहा है तो यहाँ पर भी माइनस लगा है। तो उम्मीद करता हूँ ये फॉर्मूले आपको आते होंगे, नहीं आते हैं तो इनको रट लीजिए क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट है। आगे बढ़ने से पहले एक ये और चीज़ें समझ लीजिए, ये चीज़ें आपको बहुत काम आएंगी ऐसे क्वेश्चंस को सॉल्व करने के लिए। यानी कि क्वेश्चन में जब भी a square minus x square का फॉर्मेट हो और आपको डिफ्रेंसिएशन करने के लिए बोला हो तो उसमें आपको सब्सटीट्यूशन करना पड़ेगा, क्योंकि वही सबसे ईजी मेथड होगा। क्या सब्सटीट्यूट करना होगा, अगर a square minus x square है तो एक्स बराबर एक्स को ए साइन टी रख दो और या फिर ए कॉस टी रख दो, कुछ भी रख सकते हो, ए साइन टी या ए कॉस टी, यही रखोगे तभी वो चीज़ सिंप्लीफाई होके आएगी। जैसे कि यहाँ पर आप रखोगे ए साइन टी तो ये क्या हो जाएगा, a square minus a square sine square t, फिर ए स्क्वायर को आप कॉमन लोगे तो यह हो जाएगा one minus sine square t, यानी कि हो जाएगा a square cos square t. यही चीज़ इसके साथ करोगे तो आएगा a square sine square t. तो ये चीज़ सब्सटीट्यूट कर सकते हो अगर ऐसा फॉर्मेट हो। अगर a square plus x square वाला फॉर्मेट हो तो x बराबर ए टेन टी और x बराबर ए कॉट टी, दोनों में कोई भी सब्सटीट्यूशन आप कर सकते हो क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए। देखिए याद कैसे कर रहे हैं, आपने देखा होगा tan टी का जो फॉर्मूला होता है tan इनवर्स एक्स का, वो होता है one upon one plus x square है होता है, तो उसमें क्या होता है प्लस होता है, तो उससे आप थोड़ा सा को रिलेट कर सकते हो याद करने के लिए इस चीज़ को। फिर है अगर x square minus a square हो तो वहाँ पर ए सेक टी या फिर ए कॉसेक टी सब्सटीट्यूट कर सकते हो एक्स के स्थान पे। फिर अगर one under root a minus x upon a plus x या फिर under root a plus x upon a minus x है तो वहाँ पर आप एक्स की जगह ए कॉस टी रख सकते हो। तो ए कॉस टी रखोगे तो यहाँ पर ऊपर आएगा वन माइनस कॉस टी और नीचे आएगा वन प्लस कॉस टी। ठीक है, यहाँ पर सिर्फ एक ही सब्सटीट्यूशन लागू होगा ए कॉस टी का। फिर अगर है a cos x plus minus b sine x तो वहाँ पर आप ए बराबर आर कॉस अल्फा और, और बी बराबर आर साइन अल्फा आपको रखना होगा। तो इस चीज़ का स्क्रीनशॉट लेके रख लीजिए अगर आपको नहीं पता ये चीज़ें, शायद किसी को पता हो, अगर पता है तो अच्छी बात है, नहीं पता है तो इसका स्क्रीनशॉट लेके रख लीजिए और इस चीज़ को याद कर लीजिए कि बहुत ही काम आते हैं आपके क्वेश्चन सॉल्व करने के, डायरेक्टली आपका क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा।
चलिए अब देखते हैं कुछ क्वेश्चंस। तो फिफ्थ नंबर क्वेश्चन में देखिए आपको ये छः पाँच आपको ये क्वेश्चंस मिल रहे हैं, पांचों को आपको सॉल्व करना है। आप वीडियो पॉज करके अपने आप से सॉल्व कीजिए, नहीं भी आता जितना आता है सॉल्व कीजिए ताकि आपको पता चल सके कितना आता है। फिर सोल्यूशन अगर आप देखेंगे ना तो उसका बहुत अच्छा आपको आनंद आएगा। तो पहला देखिए है sine inverse two x bracket में two x upon one plus x square. तो यहाँ पर आपको सब्सटीट्यूशन करना पड़ेगा और सब्सटीट्यूशन होगा x is equals to tan theta. अब देखिए वो जैसे कि मैंने आपको बताया था कि साइन इनवर्स एक्स का होता है one upon under root one plus x square, ये भी डिफ्रेंसिएशन एक होता है। तो हो तो वैसे भी जाएगा लेकिन बहुत ज़्यादा लंबा हो जाएगा और आपके पास जो Navy में टाइम मिलता है ना, एक मिनट से भी कम, मतलब बहुत कम मिलता है टाइम आपको, तो बहुत जल्दी सॉल्व करना पड़ेगा। वैसे यहाँ वैसे ऐसे क्वेश्चन लंबे वाले आएंगे नहीं आपके यहाँ पे, लेकिन ये जो चीज़ें मैं आपको बता रहा हूँ हर स्टेप में कोई ना कोई चीज़ हुई है, ये आपको क्वेश्चन सॉल्व करने में बहुत मदद करेगी। जैसे कि यहाँ पर सब्सटीट्यूशन किया गया है, x बराबर tan theta रखा गया, तो x बराबर tan theta रखा गया तो यहाँ पर थीटा की वैल्यू क्या आ जाएगी, tan इनवर्स x। वो बात के लिए हमने निकाल के रख ली है थीटा इसके tan इनवर्स x, क्योंकि उसमें बाद में ज़रूरत पड़ेगी उसकी। तो आप देख सकते हो यहाँ पर tan theta सब्सटीट्यूट करेंगे जो क्वेश्चन है, तो two tan theta upon one plus tan square theta. अब किया क्यों, tan theta ही क्यों सब्सटीट्यूट किया, क्योंकि जब आप tan theta यहाँ पर रखोगे x की जगह तो वो एक फॉर्मूला बन जाएगा। किसका फॉर्मूला बन जाएगा, वो बन जाएगा साइन टू थीटा का फॉर्मूला, ऐसे कि आप देख सकते हो। तो sine inverse sine two theta आ जाएगा और साइन इनवर्स साइन एक दूसरे को न्यूट्रलाइज कर देंगे और आएगा टू थीटा। और यहाँ पर से थीटा की वैल्यू इसी वजह से निकाल के रखी थी क्योंकि यहाँ पर बाद में सब्सटीट्यूशन करने की जरूरत पड़ेगी, तो थीटा बराबर रख दिया यहाँ पर tan इनवर्स एक्स और आंसर हो गया टू tan इनवर्स एक्स। उसका फिर आंसर नहीं हो गया, ये आपकी वाई की वैल्यू आई। अब इसको डिफ्रेंशिएट कर दो तो टू tan इनवर्स एक्स का आप डिफ्रेंशिएशन बहुत आसानी से कर सकते हो, क्योंकि tan इनवर्स एक्स का आपको डिफ्रेंशिएशन पता है। tan इनवर्स एक्स का डिफ्रेंशिएशन होता है one upon one plus x square और यहाँ इसका आंसर जाएगा two upon one plus x square. तो बहुत आसानी से क्वेश्चन सॉल्व हो गया। क्यों हो गया, क्योंकि सब्सटीट्यूशन किया। सब्सटीट्यूशन दे के करते हैं कि किसकी ज़रूरत है यहाँ पर। दूसरा क्वेश्चन देखिए, दूसरा पार्ट है कि tan inverse under root one plus x square plus one upon x. यहाँ पर भी सब्सटीट्यूशन करना पड़ेगा और यहाँ पर हम लोग करेंगे x बराबर tan theta, जो कि पिछले क्वेश्चन में किया था। तो tan theta सब्सटीट्यूट करेंगे यहाँ पर, तो x बराबर tan theta रखेंगे तो one plus tan square theta आ जाएगा अंडर रूट में, जो कि होता है sec square theta. One plus tan square theta होता है सेक स्क्वायर थीटा, ठीक है। तो क्योंकि sec square theta under root में होगा तो जब बाहर निकलेगा अंडर रूट से तो सेक थीटा हो जाएगा, तो sec theta plus one upon tan theta. और उसके बाद इसको हम लोग साइन और कॉस से बदल लेंगे, तो कॉसेक थीटा को लिख देंगे वन अपॉन कॉस थीटा और tan theta को लिखेंगे sine theta upon cos theta.
और उसके बाद ये जो सॉल्व कर लेंगे ऊपर नीचे कॉस थीटा कट जाएगा और tan inverse one plus cos theta upon sine theta आएगा। हाफ एंगल में ब्रेक कर लेंगे। हाफ एंगल में ब्रेक कैसे करते हुआ मैंने आपको पिछले वीडियोस में बता रखा है। कॉस थीटा को लिखते हैं two cos square theta minus one. देखिए कॉस थीटा को two cos square theta minus one या फिर one minus two sine square theta लिख सकते हैं। वो कंडीशन के ऊपर डिपेंड करता है कि वहाँ पर कैसी कंडीशन है। जहाँ यहाँ पर हमको वन को हटाना है तो इस वजह से हमने two cos square theta minus one लगाया। अगर यहाँ पर माइनस साइन यूज़ होता बीच में, यानी कि वन माइनस कॉस थीटा होता, तो अब वहाँ पर हम लोग one minus sine one minus two sine square theta use कर थीटा बाई टू यूज़ करते। तो यहाँ पर हमें क्योंकि प्लस है तो यहाँ पर two two cos square theta by two minus one का यूज़ किया और वन हट जाएगा तो ये आ जाएगा ऊपर और नीचे यहाँ पर साइन थीटा का फॉर्मूला होता है two sine theta by two cos theta by two half angle में। जैसे कि आपने पढ़ा होगा ना साइन टू थीटा का formula two sine theta cos theta, तो यहाँ पर टू थीटा की नहीं है बल्कि थीटा है सिर्फ, तो क्योंकि एंगल आधा हो जाता है तो थीटा का थीटा बाई टू हो जाएगा। उसके बाद इस चीज़ को आप सॉल्व करोगे तो कॉस थीटा कॉस थीटा ऊपर से कट जाएगा और बचेगा टू टू भी कट जाएगा, तो cos theta upon cos theta by two upon sine theta by two बचेगा, तो जो हो जाएगा कॉट थीटा बाई टू, और कॉट थीटा बाई टू को लिख लेंगे tan pi by two minus theta by two, तो आंसर हो जाएगा pi by two minus theta by two, तो ये आपका आंसर हो जाएगा। और थीटा की वैल्यू सब्सटीट्यूट कर देंगे तो tan इनवर्स एक्स आएगा, उसके बाद इसको डिफ्रेंशिएट कर देंगे तो पाई बाई टू का तो ज़ीरो ही हो जाएगा और tan इनवर्स एक्स का वन प्लस एक्स स्क्वायर होता है, ये आपका आंसर हो जाएगा। तो ये दो क्वेश्चन मैंने सॉल्व किए और जो बाकी के तीन क्वेश्चन है आप खुद अपने आप से सब्सटीट्यूट करके सॉल्व कीजिए इन क्वेश्चंस को। इसमें क्या करना है, वन अपॉन एक्स कर, इसको वन अपॉन एक्स लिखिए, एक्स इनवर्स को ऊपर नीचे दोनों जगह, तो x minus one upon x आएगा और नीचे आएगा x plus one upon x, तो उसके बाद एलसीएम लोगे तो आएगा ऊपर एक्स स्क्वायर माइनस वन और नीचे आएगा एक्स स्क्वायर प्लस वन। और रही बात फोर्थ क्वेश्चन की, तो यहाँ पर भी आपको सब्सटीट्यूशन करना पड़ेगा। यहाँ पर आप कर सकते हो tan थीटा और यहाँ पर भी आपको सब्सटीट्यूशन करना पड़ेगा। तो ये ती, तीनों क्वेश्चन आप लोगों को करने हैं, अभी सॉल्व करिए इनको। उसके बाद देखिए क्वेश्चन है कि साइन वाई बराबर x sine A plus y, तो इसका d y by d x हमको प्रूव करना है। देखिए वहाँ पर प्रूफ तो नहीं आएगा, लेकिन यहाँ पर से मैं आपको क्वेश्चन को कॉन्सेप्ट सिखाना चाहता हूँ आप लोगों को, जो बेसिक कॉन्सेप्ट हैं वो। तो वहाँ पर तो आपको हर क्वेश्चन के लिए चार ऑप्शन मिलेंगे, ठीक है। तो वाई बराबर साइन वाई बराबर ये, तो डी वाई बाई डी हमको लोग प्रूव करना है। तो यहाँ से हम लोग एक्स की पहले वैल्यू निकाल लेंगे, यहाँ से इस साइन ए प्लस वाई को डिनोमिनेटर में भेज देंगे साइन वाई के, तो एक्स की वैल्यू यहाँ से निकाल ली। उसके बाद सिंपल आपको क्या करना है, d x upon d y निकाल लीजिए, निकाल लिया, पलट दीजिए, पलट दिया, आ गया d y by d x. अब करना कैसे वो देख लीजिए, sine y upon sine A plus y है, दो फंक्शन है, डिनोमिनेटर में एक न्यूमरेटर में, यानी कि डिवाइड में दोनों फंक्शंस। और मैंने आपको पहले ही बताया था कि जब डिवाइड में हो तो क्वोशेंट रूल यूज़ करते हैं, उसके अनुसार क्या होता है, डिनोमिनेटर का स्क्वायर हो जाता है, बस डिनोमिनेटर में सिर्फ इतना ही चेंज होगा, न्यूमरेटर में आ जाओ।
न्यूमरेटर में आने से आने के बाद आपको जो डिनोमिनेटर में उसको ऊपर लाओ, उसको वैसे लिख दो, मल्टीप्लाई करके जो ऊपर लिखा था न्यूमरेटर में उसको डिफ्रेंसिएशन कर दो, माइनस का साइन लगाओ बीच में, फिर जो न्यूमरेटर में लिखा तो उसको ऐसे ही रख रखे रहो और मल्टीप्लाई करके जो डिनोमिनेटर में डिनोमिनेटर में था उसका डिफ्रेंसिएशन कर दो। बस वही किया और d x upon d y निकाल लिया, क्योंकि हमें d y by d x की ज़रूरत है तो हमने उसको पलट दिया। तो d x by d y को पलटेंगे तो d y by d x निकल आएगा और राइट हैंड साइड में भी पलट जाएगा। तो ये था डिफ्रेंसिएशन चैप्टर आपको जो Navy और Airforce के स्टूडेंट्स उनके लिए। तो उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आई होगी, अगर पसंद आई तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए। मैंने इतनी मेहनत की आप लोगों के लिए, अगर आपको लगता है ऐसा तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए। मेक श्योर सब्सक्राइब करके रखें इस चैनल को अगर नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम आपको चाहिए जो Navy और Airforce के कोर्सेज उनके लिए। और हो सके तो प्लीज़ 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 इस वीडियो को शेयर कर दीजिएगा। कोई डाउट है कमेंट सेक्शन में पूछ लीजिएगा। धन्यवाद।